सब्सक्राइब करें Shubham lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने। हेलो dear student, class twelve Hindi के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्व हिंदी के स्टार्टिंग में पूछे जाने वाले objective questions को देखेंगे। तो इस वीडियो में बच्चों हम लोग 10 ऐसे objective questions को देखेंगे जो हिंदी गद्य साहित्य के विकास पर आधारित है। तो बच्चों इसमें मैं आपको 10 क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर वन जो आपका है वो है सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं। ऐसे आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे और उसके चार ऑप्शंस दिए रहेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं। तो चार ऑप्शंस दिए रहेंगे, तो आपको इसमें से चुनना होगा कौन सा ऑप्शन सही है। तो पहला बताइए सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन हैं। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन है महावीर प्रसाद द्विवेदी, सेकंड ऑप्शन है श्याम सुंदर दास, थर्ड ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, फोर्थ ऑप्शन है हरदेव बाहिरी। तो इसका जो सही आंसर है बच्चों वो है खा, क्या है, श्याम सुंदर दास। ठीक है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रेड कलर से। तो अब चलिए हम लोग सेकंड क्वेश्चन लेते हैं। तो इसको आप याद रखिएगा कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक श्याम सुंदर दास थे। चलिए हम लोग देखते हैं अपना दूसरा क्वेश्चन। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर दो क्या है, आनंद कादम्बिनी पत्रिका का संपादन करते थे, यानी कि आनंद कादम्बिनी जो पत्रिका है उसका संपादन कौन करते थे। तो आपके चार ऑप्शन इसमें भी दिए रहेंगे। फर्स्ट है प्रताप नारायण मिश्र, सेकंड है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, फोर्थ थर्ड है बालकृष्ण भट्ट और आपका फोर्थ है सरदार पूर्ण सिंह। तो इसमें से एक आंसर बच्चों सही है, वो कौन सा सही है? तो आनंद कादम्बिनी पत्रिका के संपादक जो थे वो थे बच्चों बद्री प्रसाद, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, दोनों इम्पॉर्टेंट हैं। अब चलिए आगे देखते हैं बच्चों हम लोग। तो आगे आपका क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है बच्चों, प्रजा हितैषी समाचार पत्र का संपादन किया, किसने किया था? का हजारी प्रसाद द्विवेदी, खा राजा लक्ष्मण सिंह ने, गा सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यानंद अज्ञेय ने और घा है शिव प्रसाद सितारे हिंद ने। तो इसका एक ही आंसर सही है, वो कौन सा है बच्चों, वो खा है। ठीक है, तो इससे आपको क्या होगा बच्चों, आपके पैटर्न की जानकारी होगी कि ऐसे ही हमारे बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे। तो अगर आप लोग कहेंगे बच्चों तो इसके आगे मैं इसे कॉपी में लिखकर अच्छे से समझाऊंगा, और अगर आपको ऐसे ही अच्छा लगता है तो कमेंट करके बताइए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या था। प्रजा हितैषी के जो समाचार पत्र का संपादन करते थे वो थे बच्चों राजा लक्ष्मण सिंह। ठीक है, राजा लक्ष्मण सिंह ने प्रजा हितैषी समाचार पत्र का संपादन किया था। अब चलिए बच्चों हम लोग बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की ओर। तो चौथा क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पर है। तो देखिए क्या है, प्रारंभिक गद्य लेखकों में दो राजाओं में से एक थे, यानी कि जो प्रारंभिक गद्य लेखक थे वो दो राजाओं में से एक राजा का नाम इसमें दिया हुआ है चारों ऑप्शन में, वो कौन थे? तो चलिए देखते हैं। का है सदा सुखलाल, खा है सदल मिश्र, गा है शिवप्रसाद सितारे हिंद, घा है लल्लू लाल। तो बच्चों इसका सही आंसर जो है वो ये है गा, शिवप्रसाद सितारे हिंद। ये प्रारंभिक गद्य लेखकों में दो राजाओं में से एक माने जाते हैं थे, ठीक है। अब चलिए देखते हैं हम लोग पांचवा क्वेश्चन बच्चों। तो पांचवा क्वेश्चन सिंपल सा है, निम्नलिखित में अष्टयाम की भाषा है। अष्टयाम बच्चों एक रचना है जो किस भाषा में लिखा गया है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, राजस्थानी, ब्रजभाषा, अवधी, खड़ी बोली। तो ये चारों भाषाओं में से किसी एक भाषा में लिखा गया है बच्चों, वो भाषा कौन सी है? तो वो भाषा है बच्चों खा, ब्रज भाषा, ठीक है। तो जो अष्टयाम बच्चों है उसकी जो भाषा है, जिस भाषा में वो लिखा गया है वो है ब्रज भाषा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों छठवें क्वेश्चन की ओर। तो सिक्स नंबर का जो क्वेश्चन है बच्चों वो आपका है, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी थी? यानी कि जो हिंदू हिंदी साहित्य का जो बच्चों आधुनिक काल था उसको गद्य साहित्य की संज्ञा किसने दी थी? ठीक है, गद्य काल की संज्ञा। तो का है बच्चों भारतेंदु हरिश्चंद्र, खा है महावीर प्रसाद द्विवेदी, गा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, घा है बच्चों बाबू श्याम सुंदर दास। तो इसमें से एक आंसर सही है, वो भी आप लोग गेस कर सकते हैं, ये है बच्चों आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इसका मतलब है बच्चों, इस वीडियो का मतलब है कि मैं आपको अच्छे से प्रैक्टिस करा सकूं कि कौन सा सही है, आपके दिमाग में एकदम से सेट हो जाए। तो चलिए हम लोग देखते हैं बच्चों सातवां क्वेश्चन। तो सातवां क्वेश्चन देखिए क्या है, हरिश्चंद्र को भारतेंदु की पदवी से सुशोभित किया गया। यानी कि जो हरिश्चंद्र थे, भारतेंदु हरिश्चंद्र बाद में उनका नाम हो गया था, तो भारतेंदु की जो पदवी है उससे सुशोभित कब किया गया था बच्चों? तो फर्स्ट है सन अट्ठारह से साठ में, खा है सन अट्ठारह से पैंसठ में, गा है सन अट्ठारह से पचहत्तर में और घा है बच्चों सन अट्ठारह से अस्सी में। तो आंसर बच्चों इसका है घा, सन अट्ठारह से अस्सी ईस्वी में हरिश्चंद्र को भारतेंदु की पदवी से सुशोभित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर हमारा एट क्या है? तो क्वेश्चन नंबर एट जो है बच्चों, बाला बोधनी पत्रिका के संपादक थे। चार ऑप्शन आपके पास दिए रहेंगे। फर्स्ट दिया रहेगा बच्चों शिव प्रसाद सितारे हिंद, खा है भारतेंदु हरिश्चंद्र, गा है बच्चों ठाकुर जगमोहन सिंह, घा है काशीनाथ खत्री। तो इस चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों? तो जो ऑप्शन सही है उस पर आपको टिक करना है। तो खा है बच्चों भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो ये थे बच्चों आपके आठ क्वेश्चन। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो तो बच्चों हम लोग अब देखते हैं अपना नौवां क्वेश्चन। तो नाइन नंबर क्वेश्चन भी सिंपल सा है, इसको भी समझ लीजिए, ठीक है। तो है भारतेंदु युग के लेखक हैं।
भारतेंदु युग के लेखक इनमें से कौन है? तो आपको कई युग पढ़ाए जाएंगे, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, तो इन सब के लेखकों का नाम आपको समझना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है बच्चों, भारतेंदु युग पूछा जा रहा है, तो फर्स्ट है प्रताप नारायण मिश्र, खा है राहुल सांकृत्यायन, गा है वासुदेव शरण अग्रवाल, घा है जैनेन्द्र कुमार। तो इन चारों में से कोई एक है जो भारतेंदु युग के लेखक थे, वो बच्चों सही आंसर है का, ठीक है, प्रताप नारायण मिश्र। तो I hope कि आपको ये समझ में आ चुका होगा। अब देखिए बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर टेन आता है, हिंदी प्रदीप के संपादक थे। It's a very important question बच्चों, देखिए यहाँ पर ये कई बार आपके बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, तो इस बार भी आ सकता है, तो आप लोग समझ लीजिए इसको अच्छे से। हिंदी प्रदीप के संपादक थे, हिंदी प्रदीप जो है एक रचना, इसके संपादक कौन थे? का है बच्चों प्रताप नारायण मिश्र, खा है बालकृष्ण भट्ट, गा है राधाचरण गोस्वामी, घा है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। तो इसका सही आंसर है स्टूडेंट खा, बालकृष्ण भट्ट थे जो कि हिंदी प्रदीप के संपादक थे। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर, वो है ग्यारह नंबर क्वेश्चन। चंद्रकांता संतति रचना है, इनमें से किसकी रचना है चंद्रकांता संतत, कौन से युग की रचना है? तो आपको फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है भारतेंदु युग, सेकंड है द्विवेदी युग, गा है छायावादी युग, घा है बच्चों छायावादोत्तर युग, यानी कि छायावादी से जो उत्तर युग था पहले था वो छायावादोत्तर युग, ठीक है। तो चंद्रकांता संतति जो है बच्चों वो द्विवेदी युग की रचना है। तो ये थे बच्चों ग्यारह ऐसे क्वेश्चंस जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपके जो दस नंबर पूछे जाते हैं, पाँच नंबर, उसकी कैटेगरी में ये एक ना एक क्वेश्चन आ सकता है। तो आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। आप इसे रिपीट कर लीजिएगा एक बार अगर समझ में नहीं आया हो तो। तो बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर अच्छे लाइक्स और शेयर करते हैं तो मैं आगे के इसके पार्ट ज़रूर बनाऊंगा, चाहे वो कॉपी में लिखकर चाहे। तो इस वीडियो में स्टूडेंट बस इतना ही। Thank you.